चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata और आप सभी लोगों का Namrata beauty tips channel पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से? यानी कि आपके बाल सब असमय सफ़ेद हो रहे हैं, लंबे नहीं हो रहे हैं, घने नहीं हो रहे हैं, दो मुँहे हैं। तो दोस्तों, अगर ये सब प्रॉब्लम है आपके बालों के साथ में तो आप बिल्कुल ना घबराएं, आप मार्केट की चीज़ों को छोड़ दीजिए। मैं एक नुस्खा आपको बताती हूँ, इस नुस्खे को आप ट्राई करना, आप देखेंगे आठ दिन में ही आपको फ़र्क नज़र आएगा। दोस्तों, आज का जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगी, इससे आपके बाल काले हो जाएंगे। अगर दो मुँहे बाल होंगे आपके तो दो मुँहे बाल ख़त्म हो जाएंगे और आपके बालों की लंबाई इतनी तेज़ी से बढ़ेगी। इस नुस्खे से आप ट्राई करना, आपको अपने जब इसको आप ट्राई करेंगे तो आपको आठ दिन में ही इसके फ़ायदे नज़र आने लगेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, सबसे पहले सामग्री हमें चाहिए यहाँ पे ऑनियन यानी कि प्याज। प्याज के बारे में तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों। प्याज का हम छिलका निकाल देंगे और छिलका निकालने के बाद में अब इसके हम दो पीस कर लेंगे और इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है जो सिर पर संक्रमण फैलाने वाले जीवाणुओं को ख़त्म करने में मदद करता है। इसके अलावा प्याज में उच्च मात्रा में सल्फर पाया जाता है जो बालों के रोम छिद्रों में रक्त प्रवाह को बेहतर कर बालों को बढ़ाने में मदद करता है, प्लस बालों को काला करने में मदद करता है, यानी सफ़ेद बालों को काला करने में ये प्याज बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो यहाँ पर प्याज कद्दूकस हो चुका है, अब इसका हम जूस निकाल लेंगे। दोस्तों, ये प्याज बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है और गंजे सर पे नए बालों को उगाने में फ़ायदा करता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपके बालों का झड़ना ये बंद कर देगा। इसमें बहुत सारे गुण होते हैं। तो चलिए, यहाँ पे मैंने जूस ले लिया है और जूस ले, प्याज का जूस ले लिया है। इस तरीके से आप देख सकते हैं, बिल्कुल शुद्ध जूस है। और अगर इस तरीके से आप इसका जूस नहीं निकालना चाहते तो आप मिक्सी से भी इसका पेस्ट बना करके छन्नी से जूस को छान लें, बस जूस निकल आएगा। अब इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स हमें मिलाना है एलोवेरा। अगर आपके पास में एलोवेरा का पौधा है तो आप ताज़ा पत्ता लें एलोवेरा का और उसी से जेल ले लें। अदरवाइज़ नहीं है तो आप पतंजलि का एलोवेरा जेल ले लें। आप मार्केट में कहीं से भी एलोवेरा जेल ले लें, आप मतलब शुद्ध होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, जब मेरे पास में ताज़ा एलोवेरा का पत्ता है तो मैं इसी को यूज कर लूँगी। तो इसको हम इस तरीके से इसके हम ये कांटे निकाल देंगे साइड से और यहाँ से ऊपर से बस पतला सा लेयर निकालेंगे इसका छिलका। और अब हम निकालेंगे इसका जेल, हमें इसका जेल चाहिए। दोस्तों, एलोवेरा में विटामिन ए, सी और ई काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। ये सभी हेल्दी सेल्स को प्रमोट करता है और बालों को चमकदार बनाता है। तो आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से स्पून से एलोवेरा जेल को बड़े आसान तरीके से निकाल ले रही हूँ, आप देख सकते हैं।
ये एलोवेरा जेल आपके बालों के लिए इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आप इस एलोवेरा जेल से आपके बालों का ग्रोथ अच्छा होगा, बालों का जो कालापन होता है कालापन को बढ़ाएगा, क्योंकि ये जब आपके बालों की जड़ों में जब जाएगा ना दोस्तों, तब ये अपना काम करना स्टार्ट करेगा। ये जो तीनों सामग्री मैं आपको बताऊंगी, अभी इसमें एक चीज़ और मिलानी है, मैं तीनों सामग्री बताऊंगी आपको। इसको आप जो तैयार कर लेंगे ना तो आपके बाल घने मुलायम काले, आपके सफ़ेद बाल भी काले हो जाएंगे इस नुस्खे से। और बालों का झड़ना खत्म, दो मुंह है बाल भी खत्म, यानी कि बालों की हर एक प्रॉब्लम खत्म इस नुस्खे से। तो अब इसमें हमें तीसरा इंग्रेडिएंट्स यानी कि सामग्री लेनी है बादाम का तेल। बादाम के बारे में दोस्तों सभी लोग जानते हैं कि बादाम खाने में भी फ़ायदा करता है और बादाम का जो ये तेल है ये सिर के बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें से करीबन हम एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा बादाम तेल ले लेंगे। तो दोस्तों बादाम का तेल सिर में होने वाले खुजली को कम करता है और सिर की त्वचा को नमी पहुंचाता है और ये बालों को मजबूत और साथ ही साथ चमकदार बनाता है, साथ ही साथ उन्हें तेज़ी से बढ़ने में मदद करता है बालों को। और जो ये प्याज है, ये प्याज आपके जो गंजे सिर में जैसे बाल ज़्यादा झड़ रहे हैं उनको कम करेगा और नए बालों को उगाएगा। मैं आगे बताऊंगा, वीडियो पूरा देखिएगा। तो इसको मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको लगाना कब है। इस प्रक्रिया को आपको रात में करना है, यानी रात में लगाना है अपने बालों में। सबसे पहले आप शैम्पू कर लें अपने बालों में, यानी बालों को साफ कर लें, और उसके बाद में ही आप इस लिक्विड को लगाएं और इस पैक को आप अपने बालों की जड़ों में लगाएं। इससे आपके जो बालों की जड़ों के रोम क्षेत्र है वो उनकी अच्छे से सफाई होगी और वहाँ पे जो रूसी होगी, रूसी निकल जाएगी, रूसी आपकी ख़त्म हो जाएगी इसकी प्रयोग से। आप इसको इस तरीके से उंगली के यानी कि हाथ के पोरों से, उंगली के पोरों से आप अपने बालों में सर्कुलर मोशन में आप वहाँ पे मसाज करिए करीबन पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट मसाज करने के बाद में आप बालों को ऐसे ही छोड़ दें, यानी कि आप बालों का जूड़ा बना लीजिए और आप रात भर के लिए बालों को ऐसे ही छोड़ दें। आप शुरू शुरू में करीबन आठ दिन तक लगातार ऐसे ही करें, इसको रात में लगा लें, रात भर के लिए छोड़ दें और सुबह आप अपने बालों में शैम्पू कर लीजिए। तो आठ दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। आठ दिन लगाने के बाद में आप इसको अगर हफ्ते में दो बार भी करते रहे तो आपको पूरा फ़ायदा मिलता रहेगा। नई उम्र में आपके बाल कभी भी सफ़ेद नहीं होंगे। दोस्तों ये जो प्याज है आपकी जड़, बालों की जड़ों में जाएगा, वहाँ से जब ये सफाई करेगा, क्लीन करेगा रोम क्षेत्रों की, तो वहाँ से आपके जो नए बाल हैं, नए बाल उगने लगेंगे, वो भी काले बाल, काले बाल उगते हैं जब आप इसको प्याज को लगाएंगे जड़ों में। दोस्तों मैंने जैसे आपको नुस्खा बताया है इसको आप प्रयोग करेंगे और आप ये बिल्कुल ना परेशान हो कि इसकी खुशबू, स्मेल इसकी बहुत बेकार आएगी, प्याज की स्मेल गंदी आएगी, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो बादाम का ऑयल यूज किया है वो बहुत ज़्यादा खुशबूदार होता है, अच्छा होता है। इससे आपको प्याज की खुशबू भी नहीं आएगी। आप इसको यूज करिए, आपको पूरा फ़र्क आपको एक महीने में नज़र आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों आप इस नुस्खे को यूज करिए। इस नुस्खे से आपके बाल नरम, मुलायम, काले, चमकीले और घने हो जाएंगे इस नुस्खे से। आप ट्राई करना, मेरे कहना बिल्कुल ना माने, मेरा कहना बिल्कुल कतई मत माने। आप ट्राई करिए, यूज करिए, देखिए रिजल्ट, उसके बाद मुझे कमेंट करना। तो चलिए, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।